Hello everyone, good morning to all. Myself Nitin Sharma और आप सभी का स्वागत है Wisdom nursing coaching के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ऊपर। मैं नितिन शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं। जैसे कि आप सभी को बताया, सुबह सुबह आपको उठा दिया जाता है Question_of_the_Day लेकर, और आज का जो क्वेश्चन रहने वाला है आपके सामने जो दिख रहा होगा कि क्वेश्चन है कि nuchal rigidity, fever and headache are the classical sign of, कि किसके ये क्लासिकल साइन होते हैं। आपके सामने ऑप्शन है मेनिंजाइटिस के, बी ऑप्शन है इंक्रीज आईसीपी, हाइपरवोलेमिया और पार्किंसन डिजीज। इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है, आज इसी क्वेश्चन को हम डील करने वाले हैं और इसका जो राइट आंसर जो रहने वाला है वो राइट आंसर मैं यहां पर आपको बता देता हूं कि इसका राइट आंसर क्या रहेगा। A is the right answer कि मेनिंजाइटिस की कंडीशन के अंदर कि सर क्या होता है मेनिंजाइटिस। तो मैं आपको बता देता हूं कि हमारे यहां पर ब्रेन को कवर करने के लिए कुछ लेयर पाई जाती है जिसे हम मेनिंजेज बोलते हैं। और आपने नाम सुना होगा, तीन मेनिंजेज आपको देखने को मिलती है कि सर सबसे पहले वाली जो होती है वो कौन सी होती है, ड्यूरामेटर। क्या नाम सुना होगा, ड्यूरामेटर का नाम सुना होगा। Then आपने पढ़ा होगा एरेक्नोइड मैटर, कौन सा रे, अरेक्नोइड मैटर आपने नाम सुना होगा। और थर्ड आपने पढ़ा होगा पायोमीटर, क्या रे, पायोमीटर। तो तीन प्रकार की आपकी मेनिंजेज होती है जिसे ट्रिक से याद रखना डीएपी, ये आउटर से इनर साइड में चलते हैं तो ड्यूरा मैटर, अरेक्नोइड मैटर और पायामीटर के नाम से जानते हैं। कि सर यदि इन लेयर के अंदर इंफेक्शन एंड इन्फ्लामेशन हो जाता है तो इस टर्म को क्या बोला जाता है, मेनिंजाइटिस के नाम से जानते हैं। कि सर इस मेनिंजाइटिस के अंदर जो होता है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्या देखने को मिलता है, हेडेक आपको देखने को मिलता है। बिल्कुल सर देखने को मिलता है, किसके अंदर, इसी मेनिंजाइटिस की कंडीशन के अंदर। और नक्कल रिजिडिटी, नक्कल रिजिडिटी का मतलब होता है कि नेक के अंदर स्टिफनेस आ जाती है। नक्कल रिजिडिटी का मतलब क्या होता है, नेक के अंदर क्या आ जाती है, रिजिडिटी आपको देखने को मिलती है। नाम सुना होगा, रिजिडिटी का मतलब होता है कि अकड़न आ जाना, क्या आ जाना, अकड़न आ जाना। तो नेक रिजिडिटी आपको कहां पर देखने को मिलती है वो मैंने आपको बता दिया है। सर हेडेक देखने को मिलता है, फीवर आता है क्योंकि बैक्टीरिया का इंफेक्शन हो सकता है, इसलिए फीवर की कंडीशन आपको देखने को मिलती है। और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, दो साइन यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं। कौन कौन से? कि इस नकल रिजिडिटी के साथ साथ दो साइन कौन कौन से आते हैं? कर्निंग साइन आता है और एक आता है ब्रुजिंस्की साइन। ये आपका एमसीक्यू है कि कर्निंग साइन और ब्रुजिंस्की साइन जो होते हैं वो मेनिंजाइटिस की कंडीशन के अंदर आपको देखने को मिलते हैं। कि सर कर्निंग साइन के अंदर क्या होता है कि हम 90 डिग्री एंगल के ऊपर इसके पांव को लेते हैं और उसके फ्लेक्शन करते हैं। कि सर जैसे ही इस पांव को फ्लेक्शन करते हैं तो सीवियर पेन आपको देखने को मिलता है। Severe pain in hamstring muscle. Hamstring muscle कौन सी होती है? जो आपके थाइज के अंदर पाई जाती है। किसके अंदर? आपकी जो थाइज की मसल होती है, जांग की मसल जो होती है, कि जैसे ही आपने उसको फ्लेक्शन किया और फ्लेक्शन करते ही आपको पेन देखने को मिले तो सीवियर हैमस्ट्रिंग पेन आपको देखने को मिले, तो वो साइन कौन सा होता है? कर्निंग साइन होता है। नेक्स्ट कौन सा? सर ब्रुजिंस्की साइन क्या होता है कि यदि आपने क्या किया है, इसके पैसिवली नेक को फ्लेक्शन किया, जैसे ही आपने इस नेक को फ्लेक्शन किया तो अपने आप इसके पांव जो है वो फ्लेक्शन करने लग गए। कि पैसिवली फ्लेक्शन कर लिया तो इस कंडीशन को पैसिवली फ्लेक्शन कर लिया तो इस साइन को क्या बोला जाता है? Brudzinski sign. Kernig sign, Brudzinski sign meningitis की कंडीशन के अंदर देखने को मिलते हैं। नक्कल रिजिडिटी जो होती है, जैसे ही आपका पेन देखने को मिलता है नेक के अंदर। नेक्स्ट ये देखिए ब्रुजिंस्की साइन, जैसे ही आपने बच्चे का हेड को फ्लेक्शन किया तो अपने आप देखिए यहां पर फ्लेक्शन हो गया है पैसिवली, ठीक है, एक्टिवली यहां पर पैसिवली आपको देखने को मिलता है। क्लियर है कि कर्निंग साइन का मतलब नी एक्सटेंशन इज पेनफुल, ठीक है, सीवियर हैमस्ट्रिंग पेन आपको देखने को मिलता है। और जैसे ही आपने ब्रुजिंस्की साइन के अंदर नेक को फ्लेक्शन किया तो अपने आप आपके क्या हो गए, नीज फ्लेक्शन हो गए। तो यही साइन क्या कहलाता है, ब्रुजिंस्की साइन कहलाता है। आई होप आप सभी को अच्छा लगा होगा ये क्वेश्चन, और यदि आपको अच्छा लगा है तो क्लास को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, कमेंट करके जरूर बताइएगा कि सुबह सुबह आपके लिए जो उठाया जा रहा है वो आपके लिए बेनिफिशियल है या नहीं है। Thank you so much dear.